Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे नंबर एनालॉजी के प्रश्नों की। वही प्रश्न लेकर आया हूं जो एग्जाम में पूछे गए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। पहला प्रश्न है आपका पच्चीस तिहत्तर का रिलेशन दोस्तों इकतीस से है। अब आप यहाँ पर देखेंगे ये तो बहुत बड़ी संख्या है और ये बहुत ही छोटी संख्या है। इतनी बड़ी संख्या का रिलेशन इतनी छोटी संख्या से कैसे बन सकता है? कुछ ना कुछ लॉजिक रहा होगा जो कि इनका रिलेशन बनेगा, उसी रिलेशन ये बनेगा। क्लियर दोस्तों, बात समझ में आई? तो आपको करना क्या होता है, नंबर एनालॉजी में लॉजिक पकड़ना होता है। अगर एक बार लॉजिक पकड़ लिए तो कितना भी बड़ा सवाल हो, कितना भी कठिन हो, आंसर आ जाएगा। लेकिन लॉजिक नहीं पकड़ पाए तो नहीं कर पाएंगे। अब यहाँ पर देखिए, इस संख्या से आपको इकतीस बनाना है, तो इस संख्या से आप इकतीस कैसे बना सकते हैं? अगर आप सभी को जोड़ेंगे, दो और पाँच सात, सात और सात चौदह, चौदह में तीन जोड़ेंगे कितना, सत्रह। इकतीस नहीं आ रहा। क्लियर है? इकतीस ऐसे नहीं आ रहा तो फिर ऐसे करिए, दो का मल्टीप्लाई कीजिए पाँच से, दो पच्चे कितना हो जाएगा दस, दो पच्चे कितना हो जाएगा दस हो जाएगा। सात का करो तीन से, सात तरीका कितना हो जाएगा इक्कीस। आपने क्या किया है कि जो पहले की दो संख्या है उनका मल्टीप्लाई कर लिया, जो बाद की संख्या है उनका मल्टीप्लाई कर दिया और दोनों को जोड़ लिया, तो दस और इक्कीस कितना हो जाएगा, ये इकतीस हो जाएगा, आपको मालूम है। तो एक लॉजिक तो समझ में आया, तो उसी लॉजिक से इसको पकड़ के देखते हैं। पहली दो संख्याओं का मल्टीप्लाई करो, चार छह कितना हो जाएगा दोस्तों चौबीस हो जाएगा, दो निम्मा कितना हो जाएगा दोस्तों अठारह हो जाएगा। अब इसको आप जोड़ के देखिए, चौबीस और अठारह कितना हो जाएगा बयालीस। अब बयालीस आपका किस ऑप्शन में है, बी ऑप्शन में है, तो बी ऑप्शन हो जाएगा आपके क्वेश्चन का दोस्तों सही आंसर। इतना बड़ा सवाल था, संख्याएं बड़ी बड़ी थी, लेकिन जब आपने लॉजिक को पकड़ लिया तो सवाल कितना आसान होने लगा। तो सवाल कोई भी कठिन नहीं होता है, अगर आपकी प्रैक्टिस अच्छी है तो कोई भी सवाल आप कर सकते हैं। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, सात का रिलेशन चौबीस से है और यहाँ पर दोनों ही जगह क्वेश्चन मार्क है, तो यहाँ दोनों ही जगह क्वेश्चन मार्क की संख्या आपको फाइंड करनी है। तो सबसे पहले इन दो संख्याओं को लॉजिक पता कीजिए। सात से कितना बनाना है, चौबीस बनाना है, तो सात से चौबीस कैसे बना सकते हैं आप? अगर दोस्तों आप सात का मल्टीप्लाई कितने से करें, तीन से एक, तो कितना होता है, सात तरीका इक्कीस होता है। आपको चाहिए चौबीस, क्लियर है। चौबीस के लिए क्या करेंगे, अगर आप इसमें तीन जोड़ देंगे तो आपको चौबीस नहीं मिल जाएगा। जो पहली संख्या है उसका मल्टीप्लाई तीन से करना है और उसमें तीन को ही जोड़ देना है। आई बात समझ में? तो पहली संख्या सात है तो सात का मल्टीप्लाई तीन से किया और तीन को ही जोड़ दिया। तो यहाँ पर हम देखेंगे पहली संख्या जो रहेगी उसका मल्टीप्लाई तीन से करेंगे। पहली संख्या तीस है, तीस का मल्टीप्लाई तीन से करेंगे नब्बे, और नब्बे में तीन को ही जोड़ेंगे तिरानवे हो जाएगा, लेकिन यहाँ सौ दे रखा है तो ये तो गलत हो गया।
तेईस का देखेंगे, तेईस का मल्टीप्लाई दोस्तों तीन से करेंगे, तेईस त्रिक का सिक्सटी नाइन और सिक्सटी नाइन में तीन जोड़ेंगे बहत्तर, ये सही आ रहा है दोस्तों। पहली संख्या कितनी है? तेईस। यहाँ मल्टीप्लाई तीन से क्या था पहली संख्या का, यहाँ भी तीन से कर दो कितना हो जाएगा, तीन त्रिक का नौ हो जाएगा, तीन दूनी का छः, सिक्सटी नाइन। तीन को ही जोड़ा था तो यहाँ भी तीन को जोड़ दो, तो सिक्सटी नाइन में तीन को जोड़ेंगे कितना हो जाएगा बहत्तर, और यहाँ पर आपको बहत्तर दे रखा है दूसरी संख्या, यही हो जाएगा आपके क्वेश्चन का दोस्तों सही आंसर। तो मैं उम्मीद करता हूँ सभी को प्रश्न बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है तीन सौ तिरसठ है, चार सौ उन्यासी है, पाँच सौ उनवासी है, यहाँ पर क्वेश्चन मार्क। बड़ी बड़ी संख्याएं हैं दोस्तों, लेकिन क्या रिलेशन बन रहा है वो आपको पता करना है। अगर हम ऐसा करके देखें कि यहाँ से तीन से चार हुआ, एक बढ़ गया, यहाँ पर छः से आठ हो रहा है, दो बढ़ रहा है, लेकिन यहाँ पर तीन से नौ हो रहा है, तो लॉजिक नहीं बन पा रहा दोस्तों, ये वाला लॉजिक नहीं बनेगा, तो ज़रूर कोई दूसरा लॉजिक होगा इसमें, क्योंकि संख्याएं सभी बड़ी बड़ी हैं और आसपास में ही हैं, ज़्यादा बड़ी या ज़्यादा छोटी नहीं है। तो देखिए क्या लॉजिक इसमें बन सकता है। इन सभी संख्याओं को क्या कीजिए दोस्तों, आपस में प्लस करके देखिए, तो तीन है प्लस छः प्लस तीन, इनको मैं आपस में प्लस करूंगा कितना हो जाएगा, तीन और छः नौ, नौ में तीन जोड़ेंगे कितना हो जाएगा दोस्तों बारह। क्लियर है। यहाँ इन संख्याओं को आपस में जोड़ के देखिए तीनों को, कितना है चार प्लस आठ प्लस नौ, इनको जोड़ेंगे कितना हो जाएगा आठ और नौ सत्रह, सत्रह में चार को जोड़ेंगे कितना हो जाएगा इक्कीस। यहाँ इनको आपस में जोड़िए दोस्तों कितना हो जाएगा, तीनों संख्याओं को आपस में जोड़ेंगे तो ये कितना मिलेगा दोस्तों, ये मिल जाएगा आपका पाँच प्लस सात प्लस नौ, ठीक है। इनको जोड़ेंगे सात पाँच बारह, और बारह में नौ जोड़ेंगे कितना हो जाएगा इक्कीस हो जाएगा। अब देखिए लॉजिक कुछ पकड़ में आया, यहाँ बारह था, यहाँ इक्कीस है और यहाँ भी इक्कीस है, नहीं पकड़ में आया। देखिए दोस्तों यहाँ पर इनको जोड़ने के बाद क्या क्या मिला था बारह, अगर मैं बारह को फिर से जोड़ दूं तो दो और एक कितना हो जाएगा तीन, यहाँ दो और एक को फिर से जोड़ दूं ये भी तीन, यहाँ दो एक को फिर से जोड़ दूं ये भी तीन। तो अब बात आपकी समझ में आ गई होगी, जब हम इस डबल डिजिट संख्या को सिंगल डिजिट में बना रहे हैं तो सभी का योग कितना आ रहा है तीन आ रहा है। तो यहाँ पर भी वही मिलेगा दोस्तों, सभी को जोड़ने के बाद में फिर उसे रिवर्स जोड़ेंगे तो कितना आना चाहिए तीन। तो पहली संख्या को जोड़ते हैं पाँच और छः ग्यारह दो तेरह, कितना हो जाएगा दोस्तों तेरह हो जाएगा, और तेरह को फिर से जोड़ेंगे तो तीन और एक चार, कितना आना चाहिए तीन, तो ये तो गलत हो रहा है। यहाँ जोड़िए चार सात ग्यारह, ग्यारह में एक जोड़ो बारह, कितना हो गया बारह, और ये फिर से जोड़ेंगे कितना हो जाएगा तीन, तो आपका बी ऑप्शन हो जाएगा सही आंसर। कितना आएगा क्वेश्चन मार्क की जगह चार सौ इकहत्तर आ जाएगा। यही हो जाएगा दोस्तों आपके क्वेश्चन का सही आंसर। तो मैं उम्मीद करता हूं सभी को क्वेश्चन बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन।
अगला प्रश्न है, 21 का रिलेशन 45 से है तो 43 का रिलेशन क्या बनेगा? प्रश्न बहुत ही अच्छा है दोस्तों। इस प्रश्न को देखने के बाद लगेगा कि वाकई में कठिन प्रश्न है, हाई लेवल का प्रश्न है। और आप कहते हैं सर आप नंबर एनालॉजी ज़्यादा कराते हो, तो मैं आपको बता दूं नंबर एनालॉजी कभी ख़त्म नहीं होता, क्योंकि नंबर एनालॉजी में डिफरेंट डिफरेंट टाइप के लॉजिक बनते रहते हैं, इसीलिए नंबर एनालॉजी कभी ख़त्म नहीं होता, इसमें टाइप बनते रहते हैं दोस्तों नए नए, इसीलिए जितना इसकी प्रैक्टिस करेंगे उतना ही आपके लिए अच्छा होगा। अब देखिए इस प्रश्न में क्या लॉजिक है। 21 से क्या करना है आपको, 45 बनाना है। तो इस 21 को आप लिखेंगे, 21 का मल्टीप्लाई आपने 1 से किया तो कितना रहेगा, 21 ही मिलेगा, ठीक है। अब इस 21 को क्या करेंगे आप, पलट देंगे, तो 21 को जब पलटेंगे तो कितना हो जाएगा, 12, और इस 12 का मल्टीप्लाई 2 से करेंगे तो कितना हो जाएगा, 24 हो जाएगा, और दोनों को जोड़ेंगे 1 और 4 5, 2 और 2 4, कितना मिल गया, 45 मिल गया, 45 मिल गया दोस्तों, बिल्कुल सही है। अब वही लॉजिक यहाँ पर लगाना है, लेकिन इस लॉजिक में कुछ समझ में आया। जो संख्या थी एक बार उसका मल्टीप्लाई हमने 1 से कर दिया, फिर संख्या को पलट के मल्टीप्लाई 2 से कर दिया। अब मैं यहाँ पर इस प्रश्न की बात करूं, क्या दे रखा है, 43, तो 43 का मल्टीप्लाई दोस्तों कितने से करूं, 1 से करूं क्योंकि यहाँ पर 1 से किया था, फिर बाद में 2 से करूं क्योंकि यहाँ पर 2 से किया था। देखिए दोस्तों बात को अगर नहीं पकड़ पाए तो प्रश्न नहीं कर पाएंगे। यहाँ पर हमने 1 से मल्टीप्लाई किया है, क्यों किया है, क्योंकि इसका जो इकाई अंक है वो 1 है। अब यहाँ पर इसका इकाई अंक 3 है तो 3 से मल्टीप्लाई करेंगे दोस्तों, बात आई समझ में, तो 3 त्रिक का 9 हो जाएगा, 3 चौके 12 हो जाएगा, तो ये आ गया 129। अब यहाँ पर संख्या रिवर्स की थी हमने, 21 का 12 हुआ, यहाँ भी रिवर्स कर दो, 43 का कितना हो जाएगा, 34। अब यहाँ पर इकाई अंक 2 था तो हमने 2 से मल्टीप्लाई किया, अब यहाँ पर इकाई अंक 4 है तो 4 से मल्टीप्लाई करेंगे। बात आई समझ में, 4 चौके 16, 16 का 6 कैरी का 1, 4 त्रिक का 12 और कैरी का 1 कितना हो जाएगा, 13। अब इसको जोड़ दीजिए, जब यहाँ जोड़ा था तो यहाँ भी जोड़ दो, 9 6 15 का 5 कैरी का 1, 2 3 5 कैरी का 1 कितना हो जाएगा दोस्तों, 6 हो जाएगा, और 1 और 1 कितना हो जाएगा, 2। तो 265 किस ऑप्शन में है, वही आपका आंसर हो जाएगा, सी ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों आपके क्वेश्चन का सही आंसर। तो मैं उम्मीद करता हूं सभी को क्वेश्चन बहुत ही अच्छे तरीके से दोस्तों समझ में आ गया होगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है आपका 282 है, 354 है, 444 है, यहाँ पर क्या आएगा। अब देखिए इसमें जो लॉजिक है, अगर आप ऐसे बनाएंगे कि पहली संख्या का दूसरी से, तो यहाँ पर बड़ी बड़ी संख्याएं हैं दोस्तों, तो थोड़ा कठिन होगा। जब बड़ी बड़ी संख्या होती है तो हम क्या करते हैं, जो बड़ी संख्या उनको हम जोड़ते हैं या आपस में मल्टीप्लाई करते हैं, उस तरीके से सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो तीन संख्या मैं तीनों को जोड़ता हूँ, दो प्लस आठ प्लस दो, आठ और दो दस, दो बारह, कितना हुआ जोड़ने पर बारह। इनको भी जोड़ता हूँ, तीन प्लस पाँच प्लस चार, तीन पाँच आठ, आठ चार कितना, ये भी बारह हुआ। इसको जोड़ेंगे चार प्लस चार प्लस चार, चार और चार आठ चार बारह। अब देखिए जब यहाँ पर इन तीनों का योग बारह आ रहा है तो यहाँ पर जो संख्या रहेगी उसका योग भी तो बारह ही आएगा। तो चेक कर लीजिए ऑप्शन में से किसका योग बारह है। चार और पाँच नौ, नौ में तीन जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा। तो पहला ऑप्शन हो गया सही। आगे के ऑप्शन चेक करेंगे, आठ चार बारह और एक तेरह, ये गलत हो गया। तीन और तीन छः, छः और आठ चौदह होता है, ये भी गलत। दो पाँच सात, सात और आठ पंद्रह होता है दोस्तों, ये भी गलत। तो पहला ऑप्शन हो जाएगा आपके प्रश्न का दोस्तों सही आंसर। उम्मीद करता हूं सभी की समझ में आ गया होगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है आपका, यहाँ दे रखा है nine nine two seven three three eight four five six three two question mark. तो क्वेश्चन मार्क की जगह कौन सी संख्या आएगी वो आपको बताना है। तो यहाँ पर जो पहले से संख्या दे रखी है, इन संख्याओं में कुछ ना कुछ लॉजिक लग रहा होगा, उसी लॉजिक से ये क्वेश्चन मार्क की संख्या मिलेगी। तो देखिए इस क्वेश्चन में क्या लॉजिक है उसे अच्छे तरीके से दोस्तों अगर आप समझेंगे तो पहली संख्या नौ है और लास्ट वाली संख्या क्या है दो, और नौ का दो का आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना मिलेगा अठारह। पहली संख्या और लास्ट वाली संख्या का मल्टीप्लाई नौ दूनी का कितना मिलेगा अठारह। इस अठारह को अगर आप रिवर्स जोड़ेंगे तो आठ और एक कितना हो जाएगा नौ। इनको जोड़ने के बाद आपको ये बीच वाली संख्या मिलनी चाहिए, तो मिल गई। समझ में आ गई दोस्तों बात। पहली संख्या और लास्ट वाली संख्या का यहाँ भी मल्टीप्लाई करो, क्योंकि यहाँ भी पहली और लास्ट का किया था तो यहाँ भी पहली लास्ट का। सात तरीक का कितना हो जाएगा दोस्तों, सात तरीक का हो जाएगा इक्कीस। और इनको जोड़ने के बाद क्या होगा दोस्तों, बीच वाली संख्या, तो दो और एक को जोड़ेंगे कितना हो गया तीन हो गया। तो यहाँ पर तीन ही तो दे रखा है, बात समझ में आ गई। यहाँ कीजिए पहली और लास्ट का आठ पच्चीस कितना होता है चालीस, और इनको जोड़ने के बाद क्या मिलेगा बीच वाली संख्या, तो चार और जीरो को जोड़ेंगे तो चार ही मिलेगा, तो बीच में चार दे रखा है। यहाँ जोड़िए छः दूनी का कितना हो जाएगा बारह, और इसे जोड़ेंगे एक और दो कितना हो जाएगा तीन, तो बीच में यहाँ तीन ही तो दे रखा है। अब यहाँ पर क्वेश्चन मार्क की जगह आप निकाल सकते हैं दोस्तों, पहली संख्या का मल्टीप्लाई करेंगे लास्ट वाली से, तो एक का मल्टीप्लाई चार से करेंगे कितना रहेगा चार, क्लियर है। और चार को जोड़ेंगे तो बीच में कितना रहना चाहिए चार, लेकिन एक दे रखा है तो ये गलत हो गया। तीन छिक कितना हो जाएगा, तीन छिक्के अठारह हो जाएगा, कितना हो जाएगा तीन छिक्के अठारह। इसको जोड़ेंगे वापस एक और आठ कितना हो जाएगा नौ, लेकिन यहाँ तो दो दे रखा है तो ये गलत हो गया, क्लियर है। ये भी ऑप्शन आपका गलत हो गया। तीसरा ऑप्शन चार पच्चीस दोस्तों कितना हो जाएगा बीस, और बीस को जब रिवर्स आप जोड़ेंगे तो कितना मिलेगा दो, और बीच में क्या दे रखा दो दे रखा, तो यही हो जाएगा आपकी क्वेश्चन का दोस्तों सही आंसर। तो मैं उम्मीद करता हूं सभी को क्वेश्चन बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों एक सीरीज चल रही है 134, 246 और तीन सौ अट्ठावन, तो यहाँ पर दोस्तों क्या आएगा? तो यहाँ पर जो सीरीज चल रही है यहाँ पर उसी के अनुसार आप उसमें लॉजिक पता करेंगे, उसी के अनुसार आपको पता चलेगा कि यहाँ पर क्या आएगा। बात समझ में आई? अब देखिए सीरीज आपको सीधा सीधा दिखेगा, अगर आप संख्याओं को ध्यान से देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि इसमें क्या लॉजिक है। देखिए दोस्तों यहाँ पर पहली संख्या एक है, यहाँ पर पहली संख्या क्या है दो। बात आई समझ में? एक से कितना हुआ दो, और यहाँ पर पहली संख्या क्या है तीन, तो एक से कितना हुआ दो, दो के बाद तीन, तो तीन के बाद दोस्तों यहाँ पर कितना हो जाएगा चार हो जाएगा। सिंपल सी बात है, एक दो तीन चार हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, क्योंकि एक प्लस करके लिखा गया है। यहाँ पर क्या है दूसरी संख्या तीन, यहाँ क्या हो गई चार, और फिर यहाँ पर दूसरी क्या हो गई पाँच, तो फिर यहाँ पर दूसरी क्या हो जाएगी दोस्तों पाँच के बाद छः हो जाएगी, सीधा सीधा आपको मालूम है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है दोस्तों चार है लास्ट वाली संख्या, यहाँ पर क्या है छः, इस बार क्या हो रहा है प्लस दो हो रहा है, चार के बाद छः हो रहा है, और छः के बाद दोस्तों क्या हो रहा है आठ, मतलब प्लस दो हो रहा है इस बार, तो आठ के बाद दोस्तों क्या हो जाएगा दस, तो क्या मैं यहाँ पर दस लिखूंगा? दस नहीं लिखना, इकाई अंक लिखना है, तो दस में हमारा इकाई अंक क्या हो जाएगा जीरो, तो मैं यहाँ पर क्या लिखूंगा जीरो। बात आई समझ में? तो ये कितना हो जाएगा चार सौ साठ हो जाएगा, बी ऑप्शन। दस लिखेंगे तो ऑप्शन में भी आंसर नहीं है, लेकिन जब हमने इनका लिखा था तो सबका इकाई अंक लिखा है, तो दस का भी तो इकाई अंक लिखेंगे तो चार सौ साठ हो जाएगा आपके प्रश्न का सही आंसर। उम्मीद करता हूं सभी को प्रश्न अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, यहां पर आप देखेंगे पाँच सौ अड़तीस है, सात सौ पच्चीस है, आठ सौ तेरह है, तो यहां पर देखिए क्या आएगा। लॉजिक आपको पता करना है, लॉजिक क्या है। इन तीनों में अगर आपको लॉजिक पता चल गया तो चौथी संख्या में क्या लॉजिक लगेगा आप पता चला लेंगे। लेकिन देखिए इसमें क्या लॉजिक है, पाँच तीन आठ, अगर दोस्तों जो पहली संख्या है और लास्ट वाली संख्या अगर मैं दोनों को जोड़ूं तो पाँच और आठ कितना हो जाएगा दोस्तों तेरह हो जाएगा। कितना हो जाएगा तेरह, ठीक है, क्लियर हुई बात। यहाँ भी इनको जोड़ूं मैं सात और पाँच, सात पाँच कितना हो जाएगा दोस्तों बारह हो जाएगा, क्लियर है। आठ और तीन को जोड़ूं, आठ और तीन कितना हो जाएगा ग्यारह, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर तेरह में इकाई अंक क्या है तीन, तो यहाँ पर बीच में तीन दे रखा है। बारह में इकाई अंक क्या है दो, यहाँ बीच में दो है। ग्यारह में इकाई अंक क्या है एक, यहाँ बीच में एक है। तो बात समझ में आ गई किस तरीके से क्वेश्चन सॉल्व हो रहा है। उसी तरीके से आप यहाँ पर सॉल्व कीजिए। पहला ऑप्शन लेंगे, आठ और चार कितना हो जाएगा दोस्तों बारह, बारह का इकाई अंक क्या है दो, बीच में दो आना चाहिए लेकिन एक दे रखा है तो ये गलत। सात और दो कितना हो जाएगा नौ, तो इकाई अंक नौ है, बीच में नौ आना चाहिए लेकिन एक दे रखा है तो ये भी गलत। तीन और आठ कितना हो जाएगा ग्यारह, ग्यारह में इकाई अंक एक है, बीच में एक आना चाहिए लेकिन दो दे रखा है तो ये भी गलत। लास्ट को चेक करते हैं, दो और नौ कितना हो जाएगा ग्यारह हो जाएगा, ग्यारह में इकाई अंक क्या है एक और बीच में क्या दे रखा है एक, तो यही हो जाएगा आपके प्रश्न का सही आंसर। तो मैं उम्मीद करता हूं सभी को क्वेश्चन बहुत ही अच्छे तरीके से दोस्तों समझ में आ गया होगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है आपका, देखिए इस प्रश्न की अगर मैं बात करूं तो बहुत ही बढ़िया प्रश्न पूछा है एग्जाम में। देखिए सात सौ बावन का रिलेशन 28 से, तो बड़ी संख्या का रिलेशन बहुत छोटी संख्या से है, और 623 का रिलेशन भी छोटी से बनेगा। ऑप्शन में भी आपको छोटी संख्या दे रखी है, तो वो लॉजिक आपको पता करना है कि क्या लॉजिक है। देखिए यहाँ पर क्या दे रखा है, सात तो सात का स्क्वायर करेंगे उनचास होता है। बाद में क्या दे रखा है, दो दो का स्क्वायर करेंगे दोस्तों कितना होता है, चार होता है। अगर आप दोनों को जोड़ें, पहली संख्या का स्क्वायर और लास्ट वाली संख्या का स्क्वायर करके आप जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, उनचास और चार तिरपन, ठीक है। लेकिन अभी आपके पास बीच वाली संख्या बची है, तो दोनों संख्याओं का आपने स्क्वायर करके जोड़ लिया और बीच की संख्या का स्क्वायर कितना होता है, पाँच का स्क्वायर होगा दोस्तों पच्चीस। तो दोनों संख्याओं का स्क्वायर करके बीच वाली संख्या के स्क्वायर को घटा दीजिए, पाँच का स्क्वायर को घटा देंगे तो कितना मिलेगा, तिरपन में से पच्चीस को घटाएंगे अट्ठाईस मिलेगा ये वाला। बात आई समझ में? पहली संख्या का स्क्वायर किया, लास्ट वाली का किया, दोनों को जोड़ दिया, बीच वाली की संख्या को स्क्वायर को माइनस कर दीजिए, ठीक है। वही यहां पर कीजिए, पहली संख्या का स्क्वायर कितना छत्तीस, लास्ट वाली का कितना नौ, दोनों को जोड़ेंगे आप कितना हो जाएगा छत्तीस और नौ, ये हो जाएगा आपका दोस्तों पैंतालीस। क्लियर है। बीच वाली संख्या का स्क्वायर करके माइनस कर दो, दो का स्क्वायर कितना होगा चार, तो पैंतालीस में से चार को माइनस करेंगे तो कितना आएगा इकतालीस आएगा। पहला ऑप्शन हो जाएगा आपके क्वेश्चन का दोस्तों सही आंसर। तो मैं उम्मीद करता हूं सभी को प्रश्न बहुत ही अच्छे तरीके से दोस्तों समझ में आ गया होगा। दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और दोस्तों में भी शेयर करें। यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए दोस्तों। धन्यवाद।